हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel crypto with Vishal. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगेन जो स्कैमर हैं वो फिर से आ गए हुए हैं और जब भी आप कुछ कमेंट करते हैं तो कई बार आप देखते हैं कि आपको Crypto with Vishal नाम से ही कुछ मैसेजेस आते हैं जहां पे आपको कोई व्हाट्सएप नंबर शेयर किया जाएगा या बाकी डिटेल मांगी जाएगी, उन सबको आप इग्नोर करिएगा। स्कैमर हैं, आपके रुपए लेके आपसे या कुछ भी इस तरीके के जो प्रोसेस है वो करना चाहते हैं तो उन्हें कंप्लीटली इग्नोर करिएगा। मेरे अलावा और भी बहुत सारे चैनल्स हैं जहाँ पे ये स्कैम चल रहा है, तो आप अगर किसी भी चैनल में कोई वीडियो देखते हैं तो अगर इस तरीके के आपको वो चैनल के नाम से ही रिवर्ट आते हैं जो व्हाट्सएप नंबर या कुछ अजीब सा इनकोडेड मैसेज देते हैं तो उन सबको आप इग्नोर करिएगा। तो फ्रेंड्स, बिटकॉइन के बारे में अगर बात करें हम तो बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है थ्री सेवन में, थ्री सेवन की रेंज में, यहीं पे आप आसपास चल रहा है। और थोड़ी देर पहले तीन जो छोटे-छोटे कैंडल हैं वो यहाँ पे अभी बने हैं ग्रीन के। इससे पहले रेड चल रहा था, अभी तीन जो है ये कैंडल बने हैं। अब ये तीन कैंडल कैसे बनते हैं, कितने लंबे चलते हैं, फिलहाल दो छोटे थे, अभी उसके बाद जो एक तीसरा है वो थोड़ा सा बड़ा बना है। तो और थोड़ी देर बाद क्लियर पिक्चर आएगी कि मार्केट किधर की तरफ चल रहा है। ऑल्ट कॉइन की बात करें तो ऑल्ट कॉइन जो है वो ब-, बड़े खतरनाक डाउन में चल रहे हैं अभी भी, और इसके बारे में हम लोगों ने जो कल का वीडियो था उसमें भी डिस्कस किया ही था कि ऑल्ट कॉइन बेसिकली क्यों डिस्कस, अ, क्यों नीचे जा रहे हैं अभी। तो आप जो मेरा ये वीडियो है ये देख सकते हैं, कल वाला था, कल इवनिंग का था कि, अ, बिटकॉइन तो अब है पर ऑल्ट कॉइन क्यों अभी भी जो है हमारे नहीं चल रहे हैं। और दूसरी बड़ी न्यूज़ है जो कल भी मैंने आप लोगों को जैसा कि बताया था कि इंडिया में बिटकॉइन को एज अ एसेट क्लास बात करने की चल रही है और जिसी की वजह से कुछ जो मार्केट में न्यूज़ है वो आ रही है। पहली न्यूज़ यहाँ पे जो आई है वो आई है ये कि काफी सारे एक्सचेंजेस हैं जो अब इंडिया में ट्राई कर रहे हैं, करने का सोच रहे हैं Crypto में, और आने वाले कुछ दिनों में जो हमारे तीन चार प्लेटफॉर्म थे जो अक्सर हम लोग यूज किया जा करते थे उसके अलावा भी और बहुत सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो आपको मिलेंगे। न्यूज़ यही है कुल मिला के कि इन शॉर्ट में अगर मैं बोलूँ कि जो इंडिया का जो Crypto मार्केट था वो अभी तक बड़ा डाइसी चलता था, कोई डेफ-, कोई एग्जैक्ट लॉ नहीं थे, जिस वजह से कंपनीज अभी भी आने का थोड़ा सा डर लग रहा था उनका। पर अभी जो ये न्यूज़ आई है रिसेंटली में कि इंडिया जो है Crypto में अभी सोच रही है इन्वेस्ट का, तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। इवन बहुत सारे फॉरेन यूट्यूबर्स हैं, मैंने उनके भी वीडियोस देखे तो सब बहुत एक्साइटेड है क्योंकि सबको पता है कि इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है और अगर यहाँ बिटकॉइन लीगल हो गया तो जो हमारा हाईएस्ट चल रहा था बिटकॉइन, जो आपको याद है सिक्सटी के राउंड में, सिक्सटी के में जो बिटकॉइन ट्रेड कर रहा था, वो बहुत इजीली वन लाख कर सकता है। जब छः, पाँच छः हज़ार बिटकॉइन, अ, एक छोटी सी कंट्री के आने से बढ़ सकता है, तो अब आप सोचिए कि जब इंडिया अगर आ गई, और इंडिया के आने के बाद होने वाला क्या है कि और भी बहुत सारी कंट्रीज आ जाएंगी, तो बिटकॉइन एक अलग ही जोन में आपका वो टाइम पे चल रहा होगा।
अगली न्यूज़ यहाँ पे जो है वो हमारी रही है, बड़ा नाम है वॉरेन बफेट, बहुत बड़ा नाम है। तो इनकी एक कंपनी है हथवे जो बिटकॉइन में प्लान कर रही है इन्वेस्ट करने का, बिटकॉइन फ्रेंडली डिजिटल बैंक में। तो ये भी एक बड़ी न्यूज़ आई है निकल के। अभी इन्वेस्टमेंट भी जो है वो अच्छा खासा है यहाँ पे, अगर आप इधर देखेंगे तो काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है। अभी ये भी देखना पड़ेगा कि ये किस तरीके से मार्केट में पंप लाता है। हर बार अपने वीडियोस में आप लोगों को मैं बोलता हूँ कि ये जो इन्वेस्टमेंट होते हैं ये ऐसा नहीं होता है कि अभी न्यूज़ आई है और अभी इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, इसके लिए पूरा प्लान चलेगा और टाइम लगेगा थोड़ा सा, पर हाँ ये आने वाले टाइम में इन्वेस्टमेंट होगा और जब भी ये होगा वो टाइम पे जो है मार्केट में आपको काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी यहाँ पे। अगली न्यूज़ इथेरियम के लिए बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है और अभी एक और न्यूज़ आई है, वो आई है कि रेडिट के जो को फाउंडर है उन्होंने भी बताया है कि यार lot of his holding are in Ethereum. तो ये भी एक इथेरियम पे भी ना बहुत ज़्यादा चीज़ें आ रही हैं निकल के कि भैया इथेरियम जो है वो आने वाले टाइम में बहुत अच्छा आपको जो है रिटर्न यहाँ पे दे सकता है। तो जब भी इथेरियम भी नीचे जाता है आपका, वो टाइम पे आप थोड़ा सा प्लान कर सकते हैं। मुझे पता है कि जो ज़्यादातर जो इन्वेस्टर होते हैं वो छोटे-छोटे कॉइन्स इसलिए लेना चाहते हैं कि उन्हें लगता है कि यार ये बहुत ईजिली ग्रो करेंगे, पर ये भी बहुत बड़े कॉइन है जो जब ग्रो करते हैं तो बहुत बड़े लेवल पे ग्रो करते हैं। अगर आप इथेरियम का चार्ट देखेंगे तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा। हम लोग एक बार चार्ट भी खोल के देख लेते हैं यहाँ पे इथेरियम का, ETH और, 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 और कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, लोडर चल रहा है इनका, एक बार इसे ओपन करते हैं। तो अगर आप ये वन ईयर की जर्नी देखेंगे ना तो आप समझ सकते हैं कि ये कहाँ से कहाँ पहुंचा है। ये यहाँ पे अगर आप देखें तो आज से छह महीने की बात करूं मैं तो ये चालीस पचास हजार की रेंज में था, और जब मार्केट अप गया था तो ये आपको लेके गया था कितने पे, फाइव टू वन पे। और अगर मैं एक साल पुराना लेके चले जाऊं फिर तो ये अलग ही लेगा। तो ये जो इथेरियम है, बिटकॉइन है, ये ध्यान रखिएगा जब ये बढ़ते हैं ना तो ये बड़ी तेजी के साथ बढ़ते हैं। तो ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं कि बिटकॉइन में या इथेरियम में इन्वेस्ट करके फ़ायदा नहीं है, वो उतना ग्रो नहीं करते कि अगर हम आज एक एक कॉइन अगर एक रुपये में लें, कल को वो पचास रुपये का हो जाए तो देखो कितना फ़ायदा है। पर आप ये भी समझिए कि कितने चांस हैं, हंड्रेड परसेंट नहीं है ना, पर ये जो कॉइन है बिटकॉइन इथेरियम, इनके चांस है ही हैं, ये नीचे डूबेंगे नहीं कभी। बाकी कॉइन के बारे में आप एक बार को बोल नहीं सकते यार कि फ्यूचर में क्या होगा, पर ये वो कॉइन है जो नीचे आपके जाएंगे नहीं यहाँ पे। इसके अलावा जो हमारे बाकी के ऑल्ट कॉइन है, मैं फटाफट एक बार जो कॉइन से सबको ओपन कर लेता हूं। तो हम लोग चलते हैं सबसे पहले हमारे फेवरेट dogecoin में, इसके बाद चलते हैं शिबा में, shiba inu तो बिल्कुल ही डाउन चल रहा है, और है हमारा btt, btt, btt की तो एक ही रेंज रहती है <laughs> उसी रेंज के अंदर जो btt है हमारा घूमता रहता है। मेरा माउस थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है, जिस वजह से कई बार चीज़ें ओपन नहीं होती हैं। wink, wink में बड़ी लोगों की जान अटकी हुई है, क्योंकि wink लोगों ने बड़ा सोच के काफ़ी प्राइस में लिया होता है और बाकी कॉइन एक बार को फिर भी ऊपर नीचे जा रहे हैं, पर wink के साथ क्या दिक्कत है कि आ, बिल्कुल भी उसने परफॉर्म किया नहीं है। पर चिंता मत करिए, आएगा उसका भी टाइम, वो भी करेगा। और मैटिक, मैटिक में भी है, क्योंकि मैटिक का जिस हिसाब से प्राइस बढ़ा था, लोगों ने इन्वेस्ट तो अच्छा खासा किया, पर सडनली ये हुआ है कि मैटिक जो है वो जगह पे नहीं पहुंच पा रहा है जहां पे उसे पहुंचना चाहिए। तो अगर हम बात करें यहाँ पे dogecoin की, तो सेम वही कहानी है। कल से अगर हम देखें तो और नीचे आ गया है ये, क्योंकि कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ नहीं रही है dogecoin के बारे में। जब तक कोई एलन मस्क ट्वीट ना करे या कोई बड़ा नाम आए ना, तब तक इसका कुछ होने वाला है नहीं फिलहाल के लिए, क्योंकि बिटकॉइन के बारे में मैंने कल भी आपको बोला था वो स्टेबल नहीं है अभी भी, वो भी ऊपर नीचे चल रहा है, जिस वजह से ये जो ऑल्ट कॉइन है इन पे कुछ इंपैक्ट जो है यहाँ पे पड़ नहीं पा रहा है। shiba inu की बात करेंगे तो सेम टू सेम है, जो doge का हाल है वही shiba inu की है कि कोई भी पॉजिटिव न्यूज ऐसी है नहीं यहाँ पे। btt के बारे में हम लोग बात करेंगे तो btt, wink और tron, ये तीन ऐसे कॉइन है जो कभी भी आपको अच्छी न्यूज यहाँ पे आ सकती है, क्योंकि टी tron के बारे में तो ऑलरेडी न्यूज चली रही है मार्केट में, जिस वजह से tron का जो प्राइस है वो ऊपर बढ़ा भी था, पर मार्केट में सडन डंप आने की वजह से प्राइस नीचे चला गया। क्योंकि अगर tron का प्राइस बढ़ेगा तो धीरे धीरे थोड़ा बहुत बिटकॉइन पे भी, और सॉरी बिटकॉइन नहीं, बिट टॉरेंट पे, btt पे और wink पे उसका इफेक्ट तो पड़ेगा ही पड़ेगा। और यहाँ पे अगर देखें भी हम लोग, स्पेशली अगर मैं btt की बात करूँ तो btt कभी इतना डाउन जाता नहीं है, वो एक रेंज है, उसी रेंज में खेलता रहता है, चाहे मार्केट डाउन जा रहा हो चाहे फिलहाल मार्केट अप जा रहा हो। ये 0.35 से ऊपर इसको फिलहाल काफी टाइम से मैंने देखा नहीं है जाते हुए, और ये यहाँ से 0.25 से नीचे भी नहीं जा रहा है, उसी बीच में ये खेल रहा है। पर btt के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिससे मार्केट पंप होगा। सबसे इंटरेस्टिंग रहेगा इस महीने में wink को देखने, क्योंकि wink के काफ़ी इवेंट्स हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि मार्केट डाउन जा रहा है ना, उस वजह से वो इवेंट होने के बावजूद भी कितना इम्पैक्ट पड़ेगा wink पे, ये आगे देखना पड़ेगा। पर डेफिनेटली कुछ तो बम्प होगा ही होगा। और पर अभी अगर मार्केट अप हो गया ना तो wink का प्राइस आपको बहुत ऊपर जाते दिख सकता है इसके अपने इवेंट्स की वजह से। मैटिक के बारे में बोले तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, मार्केट डाउन है, मैटिक इसलिए डाउन है, लोग परेशान है, मैटिक 120 में लिया है, 130 में लिया है, मार्केट अप नहीं हो रहा है, पर थोड़ा सा आप वेट करिए, ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न देगा, बहुत अच्छा, ट्रस्ट मी। ये कुछ कॉइन्स ऐसे हैं जिनके बारे में आपको 100% गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, वीचेन और वीचेन और मैटिक, जिस भी प्राइस में आपने लिया कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ये अभी तक अपने ऑल टाइम हाई पे गई नहीं है, बस थोड़ा सा मार्केट को पंप होने की जरूरत है, ये फिर से आपको 200 पे दिखाई देने लग जाएगा, या जितने भी अभी आपने ऊपर लिया उतने पे दिखाई देने लग जाएगा। सेम चीज वीचेन के बारे में, थोड़ा सा बस मार्केट अप होने का वेट करिए, ये आपको फिर से रॉकेट की तरह ऊपर जाते हुए दिखाई देंगे दोनों के दोनों कॉइन, पॉलीगन भी, वीचेन भी और एडा भी। एडा हमने ऐड नहीं किया यानी कि Cardano, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, वो बस मार्केट के अप होने का वेट करते हैं। तो ये था फ्रेंड्स एक आज का वीडियो हमारा मार्केट के बारे में कि मार्केट का क्या हाल है। और I hope कुछ अच्छी न्यूज़ आएंगी जल्दी। इंडिया के बारे में बहुत मुझे वेट है कि एक कुछ ऑफिशियली सोर्सेस से अगर एक बार न्यूज़ आ जाए तो ये जो पूरे का पूरा मार्केट की आपको जो पिक्चर दिख रही है रेड, सारे कॉइन्स आपको ग्रीन में दिख जाएंगे और बिटकॉइन में बहुत बड़ा जंप आपको देखने को मिलेगा अगर ऑफिशियल सोर्सेस से भी एक बार ये न्यूज़ एक्चुअल में आ जाए कि हाँ ऐसा प्लान हो रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.